ganpati bappa morya. Ganesh ji को भोग में मोदक बहुत पसंद है। अलग-अलग तरह से अपनी अपनी पसंद के मोदक सभी बना रहे हैं। हम 10 मिनट में मोदक तैयार करेंगे। तो यहाँ 1 किलो दूध लिया है, 1 किलो दूध में ही 1 किलो मोदक तैयार करेंगे। पूरी वीडियो जरूर देखें। दूध को रबड़ी बनने तक पका लें। रबड़ी हो जाए इतना पका लेना है। धीरे धीरे चलाते रहें। बीच बीच में अगर छोड़ देते हैं तो देखते भी रहें, नीचे लग ना जाए, तो चलाना बहुत ज़रूरी है। दूध को जब रबड़ी बनने लगे तो बिल्कुल ना छोड़ें। जब बबल्स छूटने लगे, खदकने लगे, छींटे ऊपर को आने लगे, बबल्स दिखने लगे तो समझ लेना कि इतना ही चाहिए हमें रबड़ी। फिर गैस को बिल्कुल धीमा कर दें। फिर लेना है ब्रेड। ब्रेड आप 10-12 भी ले सकते हैं, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। हमने 3-4 ब्रेड लिए हैं यहाँ पर। और साइड का हिस्सा ब्रेड का जो ब्राउन होता है वो निकाल देना है, चक्कू की सहायता से अपने हिसाब से निकाल दें साइड का हिस्सा। मिक्सी के जार में डाल करके पीस लेना है। टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी मिठाई में। फिर इसमें चीनी लेंगे। चीनी हमने बहुत कम ली है, 100 ग्राम ली है। कम मीठा बनाना है हमें। आप इसमें 300 ग्राम तक चीनी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा मीठा खाते हैं तो। चीनी अच्छे से घुल जाए, धीमी आंच में चलाते रहें। बढ़िया से चीनी जब बढ़िया से घुल जाए चलाते चलाते, तो जो ब्रेड रखे थे पीस करके वो भी डाल देंगे। चलाते रहें और मीडियम आंच में जब तक मोदक बनने लायक मिठाई तैयार ना हो जाए, धीरे धीरे चलाते रहें आंच को। 5-7 मिनट में आराम से मिठाई तैयार हो जाएगी। मीडियम आंच रखें। आ, जब कढ़ाई छोड़ने लगे खोया मिठाई चारों तरफ से, तो समझ लेना बनाने लायक तैयार हो चुका है। इसी तरह से तैयार कर लेना है, देख सकते हैं। फिर इसमें टेस्ट के लिए हमने इलायची पाउडर डाला है, अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं। और मिला लेंगे अच्छे से। फिर इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे, ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद थोड़ी देर बाद निकाल लेंगे। हल्का गरम अगर है 5 मिनट के लिए रख देते हैं इसको, फिर बनाना शुरू करेंगे। आप मोदक को कलरफुल भी बना सकते हैं, कलर खाने वाला आता है वो डाल लें और अच्छे से मिला लें। तो आप अपने हिसाब से मनपसंद कलर ला करके बना सकते हैं। सांचे आते हैं आजकल, सांचे में बहुत आराम से बन जाता है, एक साइज का बन जाता है मोदक। लेकिन हाथ से बनाने में थोड़ा सा आगे पीछे हो जाते हैं, बड़े छोटे साइज हो जाते हैं, इसलिए हाथ से बना सकते हैं या आप सांचे से भी बना सकते हैं।
भक्ति भाव से जिस हिसाब से बना लेंगे कोई दिक्कत नहीं। ध्यान नहीं दिया जाता इतना छोटा बड़ा साइज, क्योंकि हाथ से बना रहे हैं तो भगवान का भोग ही तो लगाना है हमें। तो बढ़िया से देख सकते हैं बन करके तैयार हुए हैं। अगर आपको एक साइज के देखना है, किसी को देना है गिफ्ट में, तो आप सांचा ही लाएं तभी बनाएं, लेकिन तैयारी आप इसी तरह से कर सकते हैं। कम दूध में ढेर सारे मोदक या मिठाई बना सकते हैं ब्रेड की सहायता से। टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप बनाकर ज़रूर देखना। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें।